नैनीताल में छात्रा ने प्रोफेसर पर गंभीर आरोप लगाए हैं, जिसके बाद कॉलेज कैंपस में छात्र नेताओं ने हंगामा कर दिया। आपको बता दें कि काफी देर हंगामे के बाद मामला शांत कराया गया। जिस संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक कुमाऊं विश्वविद्यालय के डीएसपी कैंपस में पढ़ने वाली एक छात्रा ने यहां तैनात एक प्रोफेसर पर अभद्रता का आरोप लगाया है और जब ये बात छात्रों को पता चली तो छात्रों ने यहां हंगामा शुरू कर दिया। हालांकि प्रोफेसर के माफी मांगने के बाद मामला शांत हो गया। जानकारी के अनुसार कैंपस में पढ़ने वाली एक छात्रा अन्य छात्रों के साथ गुरुवार सुबह रोते हुए पहुंची। वो इंटरनल परीक्षा नहीं होने पर प्रोफेसर पर अभद्रता का आरोप लगाने लगी। इसके बाद छात्रों ने प्रोफेसर का घेराव कर हंगामा कर दिया। आपको बता दें कि सूचना पर proctor प्रोफेसर H C S Bisht पहुंचे। इसके बाद प्रोफेसर के माफी मांगने पर मामला शांत हुआ। इधर प्रॉक्टर प्रोफेसर बिष्ट ने बताया कि छात्रा ने इंटरनल परीक्षा नहीं दी थी। प्रोफेसर ने परीक्षा न देने पर सख्ती बरती तो छात्रा ने अभद्रता के आरोप लगाए हैं, जिसके बाद छात्रा की परीक्षा कराने के निर्देश संबंधित को दे दिए गए हैं।